यह न्यूजियन दॉलर का चार्ट है तो आप यहां पर देख सकते हैं मैंने एक तो पैटन देखा है यहां पर तो यह एक फॉलिंग वेज पैटन है अब ट्रेंड में अगर ऐसे फॉल आए तो उसके बाद अगर इसके उपर ट्रेंड लाइन के उपर ब्रेक आउट हो तो मार्केट बुलिश जाता है तो आपको यहां पर पैटन दिख रहा है अगर मार्केट इसके उपर क्लोजिंग दे दे आर्डे टेस्टिंग कर ले तो प्राइस पहले यहां तक आएगा प्राइस यहां तक आएगा और मैंने जो लाइन टॉकिया आप देखे अभी वहां पर मार्केट ने पहले भी सपोर्ट ले चुका है यहां पर आप देख सकते हैं तो एक सपोर्ट का वैलू आप समझ सकते हैं यहां पर यहां पर मार्केट ने क्यों यहां पर फिर से एक रिजेक्शन मिला क्योंकि यह एक रिजेक्शन लेवल है तो यह ब्रेक आउट देने तक यहां तक तो मार्केट जाएगा ऐसे वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए